Pulsar 220। नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम दीपक शर्मा, स्वागत है आपका मेरे channel Sharma digital meter repair में। आज हमारे पास आया एक Pulsar 220 का मीटर। देख सकते हैं कंडीशन कितनी ख़राब है इसकी। इसका ग्लास टूटा हुआ था तो पानी अंदर काफ़ी भर जा चुका है इसमें, जिसकी वजह से ये मीटर ख़राब हुआ है, कम्प्लीटली डेड है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको फटाफट से ओपन करते हैं और देखते हैं क्या कंडीशन है। देख सकते हैं डिस्प्ले कम्प्लीटली ख़राब हो चुका है इसका, जो कि बट रिपेयरेबल कंडीशन में है। इस वाले मीटर का डिस्प्ले नाइन्टी फाइव परसेंट चांसेस रहते हैं Repair होने के, और ये वाला डिस्प्ले भी Repair हो जाएगा। तो सबसे पहले तो हमें इसकी डिस्प्ले बाहर निकालनी पड़ेगी। डिस्प्ले निकालने के बाद हम इसका बोर्ड Repair करेंगे। बोर्ड से बोन बॉडी और डिस्प्ले को अलग कर लेते हैं। देख सकते हैं यहाँ से वाटर डैमेज है काफ़ी ज़्यादा, बोर्ड थोड़ा जला हुआ भी है, मतलब काफ़ी टाइम तक इसके अंदर पानी रहा है। तो चलिए इसको क्लीन करते हैं और Repair करते हैं। काफ़ी रस्टिंग आ चुके हैं इसमें, इसको अच्छे से क्लीन करना ज़रूरी है, नहीं तो Repair कर गया उसके बाद भी ये ख़राब हो सकता है वापस। ये कार्बन इसके अंदर इसको शॉर्टिंग का काम करता है इसमें, तो इसमें हम कार्बन बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे, इसको अच्छे से क्लीन करेंगे। एक छोटे से एरिया में काफ़ी कुछ डैमेज हुआ है इसमें वाटर की वजह से। तो चलिए, इसमें काफ़ी टाइम लग रहा है तो ज़्यादा टाइम ना लगाते हुए वीडियो को थोड़ा स्किप करके आपको दिखा देते हैं। ये मीटर Repair हो गया है। अभी मैं आपको इसको एक बार वर्किंग करके दिखा देता हूँ इसकी वर्क कैसा कर रहा है। देख सकते हैं काटा के बिल्कुल अच्छे से वापस आ रहा है, जा रहा है, और लाइट भी सभी इसकी वर्किंग में है। डिस्प्ले में हल्का सा देखने के लिए कि मीटर अच्छे से ऑपरेट है, थोड़ा सा हमने विजी थोड़ा सा विजिबिलिटी ले ली है इसकी, सही से चल रहा है कि नहीं मीटर। तो अभी इसका डिस्प्ले Repair करते हैं। इसका डिस्प्ले हमें डार्क थीम में Repair करना है और इसमें आरपीएम साइड में हम ग्रीन लाइट लगाएंगे। सो जैसा कि आपने वीडियो में स्टार्टिंग में देखा था, ये डिस्प्ले अभी ऐसी कंडीशन में है और Repair के बाद हम इसको डार्क थीम में Repair करेंगे और डार्क थीम में ये Repair होने के बाद कुछ ऐसा दिख रहा है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसके पीने वगैरह सीधी कर लेते हैं अभी और इसको फिट करते हैं। ये डिस्प्ले हमारी बॉन बॉडी में फ़िट हो गई है। अब इसको बोर्ड पे फिट करने के लिए इसकी पिंस थोड़ी सीधी कर लेते हैं।
ये पिन बोर्ड में जाने के लिए बिल्कुल सीधी होनी चाहिए, थोड़ी सी भी टेढ़ी रहती हैं तो एक आधी पिन मुड़ सकती है, जिसकी वजह से दिक्कत आती है फिर बाद में, फिर डिस्प्ले बार बार निकालना लगाना पड़ता है, जिसकी वजह से प्रिंट भी डैमेज होते हैं। तो अभी हम इसके सभी लाइट्स निकाल लेते हैं ए टू जेड इसकी जितनी भी इसमें लाइटिंग लगी हुई है, सभी लाइटें अच्छे से इसकी निकल चुकी है। अभी हम इसमें इसके कांटे के पीछे हमें ग्रीन लाइट लगानी है तो हम इसमें ग्रीन लाइट लगा देते हैं। बट इसकी लाइट काफ़ी ज़्यादा हो रही है तो हमें इसको कंट्रोल करने के लिए थोड़ा एक छोटा सा एक सर्किट बनाना पड़ेगा इसके लिए। इस ये, जो वीडियो का ये वाला पार्ट है इसको काफ़ी मैं स्पीड में निकाल रहा हूँ क्योंकि इसमें काफ़ी टाइम जाता है। तो कांटे को ग्रीन करने के लिए सबसे पहले तो इसका जो कांटा है वो चेंज करना रहता है हमें, क्योंकि इसमें राइट कलर की लाइन होती है, हमें इसमें ट्रांसपेरेंट कांटा यूज़ करना पड़ता है। देख सकते हैं ये ट्रांसपेरेंट कांटा यूज़ करने के बाद जब ग्रीन लाइट इसमें नीचे से पड़ती है तो किस टाइप का ग्लो आता है। तो अभी नंबर है इसका डिस्प्ले फिट करने का, देख सकते हैं अभी कंप्लीट इसकी लाइटिंग वगैरह सब कुछ कंप्लीट हो चुकी है। तो ये है रिपेयर के बाद का लुक, देख सकते हैं कितना सुंदर दिख रहा है मीटर, काफ़ी अच्छा लुक आने वाला है इसका बाइक में लगने के बाद। सो अभी मैं इसमें आपको स्पीड वगैरह इसकी सब कुछ आपको टेस्ट करा देता हूँ। चलिए स्पीड चेक कर लीजिए, सॉरी पहले आ, देख लीजिए, ये स्पीड बिल्कुल परफेक्ट वर्क कर रही है इसकी। और ये आरपीएम भी देख सकते हैं, आरपीएम भी बिल्कुल परफेक्ट इजीली वर्क कर रहा है, कहीं पे भी रुकावट नहीं है, कुछ नहीं है। तो अभी बस इसको फटाफट से फिट करके और आपको फाइनल टेस्टिंग करा देते हैं। फिट करने से पहले अभी एक और ट्विस्ट बाकी है इसमें। अभी इसका फ्रंट बॉडी देखिए क्या कंडीशन है, देख सकते हैं कितना गंदा दिख रहा है मीटर। तो अभी हम इसमें ये डालने वाले हैं नए वाली फ्रंट बॉडी। तो बॉडी डालने से पहले बॉडी के अंदर का जो स्टिकर रहता है ये लगाना काफ़ी ज़रूरी होता है, नहीं तो लाइट सीधा सीधा आँख में आएगी। ये स्टिकर इसको फ़िल्टर भी कर देता है और जो इंडिकेशंस के जो मार्क हैं वो भी इसी के ऊपर होते हैं। तो बटन वगैरह हमने इसका पहले ही इसका ठीक कर दिया था। अभी इसके स्क्रू निकाल के सीधा इसमें लगा देते हैं और ये फिट करके आपको सीधे ले चलते हैं फाइनल टेस्टिंग पे। इसकी वायरिंग लगा रहा हूँ मैं।
चलिए वायरिंग हो गई कंप्लीट, देख सकते हैं ये नाइट में कितना सुंदर दिखता है मीटर लाइट ऑन होने पे। और ये टर्न ऑफ टर्न ऑन, काफ़ी अच्छी क्लैरिटी आ रही है मीटर में, लाइट काफ़ी अच्छी है, बहुत अच्छे से विजिबल है। और ये लाइट इतनी ज़्यादा है कि ये डे विजिबिलिटी भी कुछ ख़राब नहीं होगी इसमें, इसमें अच्छे से आप डिजिट वगैरह देख पाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और जिस किसी ने मेरा चैनल सब्सक्राइब ना किया हो भाई प्लीज़ सब्सक्राइब कर लिया करो यार। चलिए अभी इसका वापस पन्नी ऊपर से ढक दूंगा मैं, और क-, मैं चाहूँगा कि कस्टमर अपने हाथ से इसकी पन्नी हटाए और देखे। चलिए फ्रेंड्स, बाय बाय।